एक बार फिर से rahul gandhi के बयान के चलते bjp सांसद को एक पत्र लिखना पड़ा है कि उनके पासपोर्ट को रद्द कर दिया जाए। ऐसी नौबत क्यों आई, इसी मुद्दे पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता और सांसद डॉक्टर cp joshi जी। इनसे जानते हैं कि आखिरकार इन्होंने पत्र क्यों लिखा।
देखिए, देश की जनता ने जिस परिवार को 60 वर्षों तक शासन करने का अवसर दिया, तो उनको ये अधिकार नहीं बन जाता है कि वो देश के लिए अनर्गल बातें पूरे देश और दुनिया में जाकर करें। देश में आप, आप हो सकता है आपका पक्ष विपक्ष हो, आपको किसी राजनीतिक दल से, किसी राजनेता से आपका विरोध हो, तो देश की जनता के बीच में जाएं, जनता निर्णय करेगी कि जनता किसके साथ है। लेकिन आप दुनिया के राष्ट्र, जो देश भारत को कमजोर करना चाहते हैं, जो राष्ट्र विरोधी ताकतें हैं, उनके हाथों खेलकर आप देश को कमजोर करना चाहोगे तो कोई भी भारतीय इसको बर्दाश्त नहीं करेगा। आप एक नहीं अनेक मौकों पर, चाहे सिख समाज ही नहीं, इन्होंने आरक्षण को समाप्त करने की बात कही, इन्होंने देश की सेना पर प्रश्न लगाया, इन्होंने विदेशी कंपनियों के हाथों खेलकर देश के उद्योगपतियों को नीचा दिखाने का काम किया ताकि इस देश की अर्थव्यवस्था डगमगाए। ऐसा अनेक मौकों पर भारत विरोधी बयान इन्होंने दिए हैं, तो ये देश की जनता कभी बर्दाश्त नहीं कर सकती। मैंने माननीय लोकसभा अध्यक्ष जी से आग्रह किया कि ऐसे लोगों का या तो उनको नेता प्रतिपक्ष पद से, जो महत्वपूर्ण पद है, आप किसी भी देश में जा रहे हो तो उस देश का प्रतिनिधित्व कर रहे हो, आप क्या बोल रहे हो क्या नहीं बोल रहे हो, आप भारत के नेता प्रतिपक्ष के नाते वहां गए हो। मैं rahul gandhi जी और congress के नेताओं से कहूँगा, कोई एक व्यक्ति तो बताए जो दुनिया का यहाँ नेता आया हो और उसने उस देश की, जिस देश का रहने वाला, उस देश की कहीं बुराई की हो, सरकार के बारे में आलोचना की हो। भारत में इतने नेता प्रतिपक्ष रहे, एक व्यक्ति तो बताओ जिन्होंने दुनिया के मंच पर जाकर, congress चाहे या शासन में रही हो, उस समय भी कभी भारत की आलोचना की हो। तो फिर क्यों ये सत्ता के लालचीपन इतना क्यों कि 47 में भी आपने प्रधानमंत्री की कुर्सी के लिए भारत माता के टुकड़े करा दिए, क्या इसी, उसी राह पर आप फिर चल पड़े हैं? लेकिन देश की जनता आपका असली चेहरा जानती है। आप भारत विरोधी बयान अगर दोगे तो ये देश की जनता कतई बर्दाश्त नहीं करेगी। मैंने माननीय लोकसभा अध्यक्ष जी से यही आग्रह किया है।
आपके इस पत्र के बाद ashok gehlot ने कहा है कि दरअसल bjp की शरारतपूर्ण ये रवैया है ताकि rahul gandhi की जो छवि है वो खराब हो सके।
उनकी छवि तो congress के नेता ही कहेंगे, हम उनको झेल रहे हैं, हम बार बार पढ़ा लिखा के भेजते हैं इनको संसद में, फिर कोई इनको हमें कुछ उनको ऐसा कर जाते हैं कि हमें नीचा देखना पड़ता है।
और इन्हीं के नेता कहते हैं नहीं लोकसभा और विधानसभा उनको मत बुलाओ, नहीं तो फिर हमारा बट्टा बिठा देंगे। ashok gehlot जी, आपके आपके साथ के लोग ही ये बातें करते हैं। ठीक है, आपको गांधी परिवार से आपका मजबूरी है, आपके लिए बोलना है, लेकिन हाँ, शरारत क्या है ये ज़रूर आपको बताना चाहिए। क्या दुनिया के किसी मंच पर जाकर भारत की आलोचना करना ठीक है क्या ashok gehlot जी? इसमें और कोई एक भारतीय इसके लिए मांग उठाता है तो इसमें क्या शरारत है ashok gehlot जी, इसका आपको डिफाइन करना पड़ेगा।
तो क्या आपको लगता है कि rahul gandhi एक महत्वपूर्ण जिम्मेदार पद पर रहने लायक नहीं है?
ये तो हम तो कह ही रहे हैं, congress के लोग भी कह रहे हैं। जैसा मैंने आपको पहले बताया, जो लायक थे तो वो तो सबको निकाल दिया इन लोगों ने, या जो छोड़ के चले गए। इसलिए rahul gandhi जी कितने लायक हैं और कितना उसके योग्य हैं, ये तो congress पार्टी के लोग ही जी, आपके, अ, congress पार्टी के वरिष्ठ लोग ही इस बारे में समय समय पर पूरा इनके बारे में बताते हैं।
एक आखिरी सवाल, congress का कहना है कि पासपोर्ट तो कहीं और बनता है, लोकसभा अध्यक्ष बनाएँगे क्या?
सांसद होने के नाते डिप्लोमेटिक पासपोर्ट के अप्लाई एमएस ब्रांच में होती है, वहीं से सारी प्रक्रियाएँ पूरी होती है, उसके बाद वो विदेश मंत्रालय जाता है। तो एनेक्सी जो लोकसभा अध्यक्ष जी लोकसभा के अधीन आता है, वहीं इसकी प्रक्रिया शुरू होती है और उसके बाद वहाँ जाता है। मेरे ख्याल से उनको, जिनको जो लोग बोल रहे हैं उनको मैं जानकारी देना चाहता हूँ, इसका थोड़ा ध्यान में ला लें।
शुक्रिया। दिल्ली से Indiapost News के लिए ममता चतुर्वेदी।